गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप लोग? बढ़िया हो? शाबाश। अब हम प्रश्नावली 12.2 की तरफ बढ़ते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। किसी संख्या को मानक रूप में लिखने के लिए ये, ये मैंने तीन बिंदु लिखे हैं, आप इन बिंदुओं को अपनी नोटबुक में लिख लेना। तो सबसे ये तीन ही नियम है, मानक रूप में लिखना या मानक रूप को हटा करके पॉइंट लगाना, ठीक है। तो पहली बात, मानक रूप होता क्या? दशमलव बिंदु जो होता है जिसको पॉइंट बोलते हैं, ये वाला पॉइंट, ये पॉइंट प्रथम शून्येतर अंक के बाद लगाओ। शून्येतर मतलब शून्य के अलावा, एक्सेप्ट जीरो, जीरो के अलावा वो संख्या हो जाएगी मानक रूप में। मानक रूप में मतलब जैसे मान लो तीन सौ सत्तावन है, तो आप इसको ये पहला अंक तो तीन पॉइंट सत्तावन इंटू दस की घात कुछ लिखेंगे, इंटू दस की घात, ये समझ में आ गया? या जीरो पॉइंट जीरो जीरो तीन सौ सत्तावन है, ठीक है। तो इसको मैं यहां ऐसे समझाऊंगा, मैं आपको पहले ध्यान रखना, ये हो जाएगा, ये भी तीन पॉइंट पांच सात होगा, ध्यान रख बच्चे। अब इंटू दस की घात कितनी लगेगी ये मैं समझाऊंगा पहले आपको। उसके पहले दो चीजों की जानकारी आपको जरूरी है। यदि संख्या एक से छोटी है तो दशमलव बाईं ओर होगा और मानक रूप में घात ऋणात्मक होगी। एक से छोटी संख्या, ये एक से छोटी है, मैं एक और भी लिख दूं, मैं इसको पैंतीस पॉइंट सात लिख दूं बराबर, इसको भी आप तीन पॉइंट पांच गुणा लगाएंगे, सात इंटू, बच्चे ध्यान रखना, फिर से देखना आराम से, ये कई बार बहुत बच्चों को समझ में नहीं आता, इन चीजों को ध्यान रखेंगे, मैं गारंटी लेता हूं आपको समझ में आएगा। दूसरा बिंदु फिर से देखिए, एक से छोटी संख्या है तो दशमलव बाईं ओर होगा और घात ऋणात्मक, मानक रूप में घात माइनस में हो जाएगी, ऋणात्मक हो जाएगी। तो यहां ये पहले अंक के दशमलव इस तरफ है, ये संख्या एक से बड़ी है, ये एक से बड़ी है, ये एक से बड़ी, पहले तो एक से बड़ी और एक से छोटी संख्या पहचानी बच्चों। यहां पे जब कहीं भी पॉइंट नहीं तो इसको पॉइंट यहां मानते हैं, जब कहीं पॉइंट होता नहीं है, पॉइंट होता नहीं है तो पॉइंट को यहां मानते हैं। ये संख्या भी एक से बड़ी है, आपको पता ही है, एक से बड़ी है, यहां देखिए पॉइंट इस पहले अंक के इस तरफ है, मतलब ये संख्या एक से छोटी, ये संख्या एक से छोटी है, एक से छोटी है, एक से छोटी संख्या। तो इन चीजों को ध्यान रखो, अगर संख्या एक से छोटी है तो दशमलव बाईं ओर होगा और मानक रूप में घात माइनस में हो जाएगी। घात कितनी होगी ये मैं समझाऊंगा आपको। इसका मतलब इसकी घात माइनस में होगी। दूसरा तीसरा बिंदु, यदि संख्या एक से बड़ी है ये और ये, तो दशमलव दाईं ओर होगा यानी इस तरफ होगा और मानक रूप में घात धनात्मक होगी, प्लस में हो जाएगी। तो तीन बिंदुओं को आप ध्यान में रखना। फिर से बताता हूं, मानक रूप में लिखने के वक्त पहले अंक के बाद में बिंदु लगाना। तो मैं फिर से वापस बता दूं, आई राइट अगेन, ठीक है। तो ये ये सब मैंने बता दिया। दस एक से छोटी संख्या है, ये संख्या एक से छोटी है तो यहां पे लिखना तो तीन पॉइंट पांच सात होगा इंटू दस की घात। अब ये तो पता है एक से छोटी तो घात माइनस में हो जाएगी। यहां पर आपको कितना कदम चलना पड़ा, यहां बिंदु था एक दो तीन, यानी तीन कदम आपको इस तरफ चलना पड़ा, मतलब इसके और इसके बीच में तीन अंक है तो इसकी घात माइनस तीन हो जाएगी। बात समझ में आई? इसकी घात माइनस तीन हो जाएगी। यहां पे जब कहीं नहीं है पॉइंट यहां लगाया, अब पॉइंट कहीं भी पॉइंट होता नहीं तो पॉइंट को सबसे लास्ट में ही मानते हैं। आपको यहां से यहां जाने में कितना कदम चलना पड़ा, एक दो, तो दो चला, लेकिन घात प्लस में है, बढ़िया। यहां पे मैं लिखूंगा तीन पॉइंट पांच सात इंटू दस की घात कितनी, घात तो प्लस में, कितना चलना पड़ा, एक अंक चलना पड़ा तो घात एक, दस की घात एक। बात तो समझ में आया। वापस <coughs> कोई दिक्कत, पहचानिए संख्या एक से बड़ी है छोटी, शुरू में ही पॉइंट लगा है स्टार्टिंग में अंक के पहले तो संख्या एक से छोटी उसका घात माइनस में होगा। ये बात समझ आई। और एक से बड़ी तो घात प्लस में होगा। जितना कदम चलना पड़ेगा उस बिंदु से वहां तक चलना पड़ेगा उसकी घात उतनी हो जाएगी। एक से बड़ी है तो प्लस में, एक से छोटी है तो माइनस में हो जाएगी। ये बातें तो क्लियर होगी आपकी। अब और मैं वापस देता हूं, कभी कभी मान लो ये मैंने मिटा दिया और इसके ऊपर आप ध्यान मत दो, इसको वहां पर नॉर्मल रूप में लिखना, सामान्य रूप में लिखना, यानी घात हटानी है।
घात हटानी है, घात माइनस में है तो संख्या एक से छोटी हो जाएगी, घात माइनस में संख्या एक से छोटी हो जाएगी पॉइंट उधर चला जाएगा। घात प्लस में है तो संख्या एक से बड़ी है तो पॉइंट इधर आएगा। यहां देखिए घात एक है, वापस ऐसा लिखना है तो पॉइंट किधर आ जाएगा वापस। इसको अगर भूल जाए हम लोग तो या तीन सौ सत्तावन पहले लिख दो, घात हटी, घात प्लस की है, एक से बड़ी होगी उधर नहीं जाएगा, इधर आ जाएगा वापस। यहां कितना चलेंगे, तीन सौ सत्तावन लिख देंगे वापस, ये मैं भूल जाऊं। घात प्लस में एक से बड़ी होगी, एक से बड़ी होगी तो पॉइंट इसलिए इधर ही रहेगा, दाईं तरफ रहेगा, इधर हो जाएगा। यहां तीन सौ सत्तावन लिखेंगे, घात माइनस में पॉइंट उधर ही रहेगा लेफ्ट साइड में, तो वापस पहले यहां था एक, पहले यहां था एक, तीन चलना है, तीन चलना है, एक दिए दो तीन, ये बात समझ में आई। और शुरू में जीरो होता ही होता है। बात है समझ में आ गई, मैं फिर से बता देता हूं। दशमलव बिंदु अगर हमारा इस तरफ है, इस तरफ है तो संख्या एक से छोटी है, घात माइनस में होगी। दशमलव बिंदु इधर है तो संख्या एक से बड़ी है और घात प्लस में होगी। ये चीजें ध्यान रखना। अब हम प्रश्नावली शुरू करते हैं। इसको लिखो पहले, ऊपर वाले तीनों चीजें लिख लो, ये वाला तो रहने दो आप, नीचे वाले उदाहरण तो प्रश्नावली में घुसते हैं हम लोग। बढ़िया है, लिखो इसको, नोट करो, इतनी चीज लिख लो। उदाहरण तो बहुत सारे प्रश्नावली में होंगे। सीधी प्रश्नावली में आते हैं हम लोग। पहला सवाल यह रहा आपके सामने, इन संख्याओं को मानक रूप में व्यक्त करना है। अभी अभी मैंने आपको बताया जो संख्या एक से छोटी है उनकी घात माइनस में हो जाएगी। ये एक से छोटी है, पॉइंट यहां पड़ा, ये एक से छोटी है, ये एक से छोटी है। और सबसे पहला काम, पहला अंक कौन है बिना जो एट, एटी फाइव है तो मैं इसको एट पॉइंट फाइव लिख दूंगा, इंटू दस का घात एक से छोटी माइनस में आ जाएगा। अब आपको पॉइंट से उस नई जगह पर पहुंचने में कितना कदम चलना पड़ा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और ये बारह, तो ग्यारह तो जीरो हो गए और बारहवां कदम आप यहां गए तो माइनस बारह हो गया इसका। इसी प्रकार आप वीडियो को पॉज करके आप खुद कर सकते हैं। नौ पॉइंट चार दो गुणा दस की घात, पॉइंट अभी उधर है तो ये माइनस में है, संख्या एक से छोटी है। कितना चलना पड़ा प्राणी, एक दो, यहां आना आपको, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, ये भी माइनस का बारह हो गया।
यहां पे भी छह पॉइंट छह पॉइंट जीरो दो पहले अंक के बाद दशमलव बिंदु लगाएंगे, पॉइंट लगाएंगे। ये संख्या निश्चित रूप से एक से बड़ी है तो इसका घात हमेशा प्लस में ही होगा, प्लस का निशान लिखने की जरूरत नहीं। तो अभी मान लो यहां पॉइंट है, तो अब यहां से वहां जाना, आपको यहां तक जाना है इस छह और जीरो के बीच में, तो कितना पल चलना पड़ेगा? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो घात पंद्रह हो जाएगी इसकी। बहुत बढ़िया। यहां पे क्या करूंगा, एट पॉइंट थ्री सेवन कर दो आप लोग, दस की घात संख्या एक से छोटी है, माइनस में कर तो बहुत आसान, सबको समझ में आ गया। वहां से यहां चलना है, कितना चलना पड़ा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो घात हो जाएगी माइनस की नौ। ये संख्या एक से बड़ी है, घात प्लस में हो जाएगी, तो पॉइंट यहां लगेगा तीन पॉइंट पहले अंक के बाद एक आठ छह, दस की घात। अभी पॉइंट यहां पे मान लो, यहां पे आप चलकर वहां जाएंगे तो कितना गए आप लोग, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस कदम चले। ये आपके उत्तर हैं। बढ़िया सा लिख लो, मुझे लगता है सबको समझ में आया। इधर आया सबको बहुत आसान लग रहा है, है? ये बोल रहा सभी लोग बोल रहे बहुत ही आसान चीज है ये, इनको भूलना मत। ये पॉइंट थोड़े से अच्छे से दिख नहीं रहे, ये पॉइंट को अच्छे से कर दो, ये पॉइंट है, कोई समस्या नहीं। बढ़िया, अब लिख लो। दूसरा सवाल ये रहा वापस, मानक रूप में दिया हुआ इन संख्याओं को सामान्य रूप में व्यक्त करना है, यानी आपको घात हटानी है। पहले तो आप पहचानिए कौन कौन सी संख्या एक से छोटी है, जिनकी घात माइनस में एक से छोटी है, एक से छोटी है और ये एक से छोटी, ये दोनों, ये एक से छोटी और ये एक से छोटी। घात माइनस में है तो पॉइंट उधर जाएगा, उधर। अब मैं एक काम करता हूं, तो पॉइंट इस तरफ करेगा, मैं यहां लिख दूंगा 306, लगभग 302 पहले लिखूंगा, 302। अब कितना कदम जाएगी, पांच, इसकी घात माइनस के छह तो छह कदम जाएगी। पहले पॉइंट यहां था तो एक ये हो गया, इसको मिलाकर छह अंक होने चाहिए, एक ये हो गया तो दो तीन चार पांच छह, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट। देखो कितना, एक दो तीन चार पांच छह, यह होना चाहिए, ये इसका उत्तर है। घात माइनस में है तो आप पॉइंट उधर खिसकेगा बाईं तरफ, और कितना कदम खिसकेगा, जहां से आपने शुरू किया वहां से ये छह है तो छह, एक दो तीन चार पांच छह, छह अंकों के बाद बिंदु लगाइए और शुरू में एक जीरो जरूर लगा दीजिएगा। इसको पहले कर लेते हैं। यहां पे कितना होगा, तीन तो पहले इधर लिख दो आप, अच्छा, अब आठ लिखा है तो अभी यहां पॉइंट माना जाएगा तो एक ये हो गया, सात और जीरो लगा दो तो एक, इसको एक मानना, एक दो तीन चार पांच छह सात, और अब यहां एक पॉइंट लगेगा, यहां पॉइंट लगेगा और फिर एक जीरो एक्स्ट्रा लगा दो। वापस चेक कर लो, एक दो तीन चार पांच छह सात, एक कम, एक अभी भी कम है, ये लो गिन लो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, अब सही है, ठीक है। अब ये संख्या घात प्लस में एक से बड़ी है तो इनका पॉइंट इधर होगा, दाईं तरफ, दाईं तरफ। तो पहले 45 लिख दो, पॉइंट हटा दो। कितना कदम खिसकना पड़ेगा? चार, यानी एक यहां पे है तो एक दो तीन चार, जीरो को मिला करके इस अंक को मिला करके कुल चार होने चाहिए। वापस करो, यहां से एक दो तीन चार, यहां पे पॉइंट होना चाहिए, तो सही हो गया। <coughs> सॉरी, ये वापस लिख दो, कितना जीरो, तीन जीरो बीच में एक। कितने जीरो और लगाए, कितने जीरो और लगाना है? घात नौ है तो इसके बाद कितने, एक दो तीन चार तो ये हो गए, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, समझ आया? वापस चेक कर लो, यहां तक कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, बिल्कुल सही है। अब आ जा प्राणी इसमें, ये पांच पॉइंट आठ है, तीन पॉइंट छह, पांच पॉइंट आठ का पहले तो लिख दो अट्ठावन। कितने जीरो लगाएंगे, यानी इसके बाद यहां से शुरू होके जीरो को मिला के बारह अंक होने चाहिए। तो बारह में एक तो ये हो गया, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, गिन लेना वापस, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, सही जवाब। प्राणी आजा आगे, ये three six one four nine two, three six one four nine two, कितने जीरो लगने चाहिए? जीरो पॉइंट के बाद एक दो तीन चार पांच तो है, एक जीरो और लगा दो, एक जीरो और लगा दो। अब उत्तर मिला लीजिए आप लोग, उत्तर मिला लो इसमें, देखो कोई कोई गिनती में गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, सारे उत्तर मिला लो। ठीक है, सभी ठीक है ना, बढ़िया, सब सही है, ओ बढ़िया, वेरी गुड।
तीसरा प्रश्न है, निम्न कथनों में प्रयुक्त, या कथनों में कथनों में कथनों में प्रयुक्त संख्याओं को मानक रूप में लिखो। मानक मतलब वो इंटू दस की पावर घात में लिखना है। एक माइक्रोन एक बटा दस लाख मीटर के बराबर होता है, तो यहां ध्यान रखना, एक माइक्रोन है, इट इज माइक्रोमीटर, और ये एक्चुअली होता है माइक्रोमीटर होता है। चलिए जो भी हमें इसको मैं कर रहा हूं आपके लिए हल, या हल लिख देते हैं आपके लिए हल। इसको लिखेंगे एक बटा ये कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो दस की घात कितनी होगी, छः हो गई। और ये घात ऊपर जाएगी तो एक इंटू ये बारह पॉइंट एक में आपने पढ़ा था दस की पावर माइनस छः मीटर, ये उत्तर है। घात ऊपर गई तो प्लस वाली माइनस, माइनस वाली प्लस हो जाती है ऊपर से नीचे आने में। यहां पे मैं इसका हल बताऊं आपको, बहुत ही मजेदार, बहुत आसान। यहां गिनना है <coughs> इसके बराबर कितना, देखो स्टैंडर्ड मानक मतलब 1.6 इंटू होगा, ये 1.6 इंटू दस की घात माइनस में होगी क्योंकि संख्या बहुत छोटी है, एक से कम है, पॉइंट इधर है ना। <coughs> कितने हैं कोमा लगा रहे हैं, तीन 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 का जीरो, तो तीन तीन छह, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अठारह, और एक यहाँ आएगा उन्नीस हो जाएगा, तो घात माइनस उन्नीस हो जाएगी इसकी सीधी। यहां पे भी क्या होगा मैं बताऊं सीधा, इसका हल ये होगा, बहुत आसान, पांच इंटू दस की घात माइनस होगी प्लस, क्योंकि संख्या एक से छोटी है, पॉइंट पहले ही उधर है, आपको इधर आना पड़ रहा है, तो कितना हो जाएगी एक दो तीन चार पांच छह और एक सात, घात होगी माइनस सात। ये इसके उत्तर है। लिखो बढ़िया सा, अगले और तीन है इसी के, तीसरे के और तीन भाग बाकी है, इसको नोट कर लो, समझते जाओ, बिना समझे कुछ भी नहीं लिखना है। इसके दो और बच के, पौधों की कोशिकाओं की माप zero point zero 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 one two seven five metre है। संख्या एक से छोटी है, घात माइनस में आ जाएगी, ये भी एक से छोटी, घात माइनस में आ जाएगी, ये मोटे कागज की मोटाई है। तो मैं यहां पे पॉइंट लगाऊंगा वन पॉइंट, पहले अंक जो जीरो नहीं है, जो नॉन जीरो या शून्येतर अंक है, उसके बाद बिंदु लगाऊंगा। यह हो जाएगा एक पॉइंट दो सात पांच, दो सात पांच इंटू दस की घात माइनस में आएगी, सॉरी माइनस में आएगी। कितनी आएगी, यहां से यहां तक कितना है, कितना कदम चलना पड़ेगा, एक दो तीन चार पांच इंटू दस की घात माइनस पांच हो जाएगी। यहां तो कुछ नहीं है, ये तो पॉइंट के, ये पॉइंट इधर ही है, तो एक दो कदम चलना पड़ेगा। सेवन इंटू दस की घात है संख्या एक से छोटी, घात होगी माइनस में, आपको दाहिनी तरफ चलना पड़ रहा है, दाहिनी तरफ चलना पड़ता है तो माइनस में, बाईं तरफ चलना पड़ता है तो आप घात प्लस में हो जाएगी। एम एम लिख दो वापस जो है, ये मीटर है तो मीटर लिख दो, ये आपके उत्तर लिख लो, नोट कर लो, बढ़िया सा, बहुत आसान था ना। आखिरी सवाल ये रहा, एक ढेर में पांच किताबें हैं जिनमें प्रत्येक की मोटाई 20 एम एम है तथा पांच कागज की शीटें जिनमें प्रत्येक शीट की मोटाई 0.01 एम एम है। इस ढेर की कुल मोटाई ज्ञात कीजिए और उसको हम मानक रूप में लिखेंगे। तो पहले तो किताबों की मोटाई प्लस कागज की शीटों की मोटाई हमारा होगा, हमारा उत्तर होगा किताबों की मोटाई, किताबों की मोटाई प्लस कागज की शीटों की मोटाई, कागज की शीटों की मोटाई, ये हमारा आंसर हो जाएगा। कुल मोटाई इतनी हो जाएगी हमारी। तो किताबों के कितने है? पांच गुणा बीस, पांच किताबें हैं और हर एक किताब की 20 एम एम मोटाई है, 20 कर दो, एम एम है सारा बाद में कर देंगे, पांच इंटू बीस प्लस ये कागज भी पांच है और प्रत्येक की मोटाई 0.016 एम एम है। अब ये कितना हो जाएगा, बीस पानी या सौ हो गया और सोलह पानी अस्सी, ये अस्सी हो गया। ध्यान रखना पॉइंट कहाँ लगाना, पॉइंट देखो एक दो तीन, तो एक दो जीरो लगाइए, यहां होगा जीरो पॉइंट ये वाला, तो मैं लिखूंगा प्लस जीरो पॉइंट जीरो आठ जीरो, ये होगा पॉइंट, पॉइंट के बाद एक दो तीन, एक दो तीन। अब इसको आप सौ प्लस जीरो पॉइंट जीरो एट, सबसे लास्ट में जो पॉइंट, पॉइंट के बाद में जो सबसे लास्ट जीरो तो इसको कोई मतलब नहीं है। आप इसको जोड़ेंगे तो ये वन जीरो सौ पॉइंट जीरो आठ हो जाएगा। जोड़ जब करेंगे, जोड़ आती है आपको, सौ में जोड़ कैसे करते हैं, पॉइंट जीरो आठ जब जोड़ेंगे ऐसे जोड़ेगा ये आठ जीरो पॉइंट लग गया सौ पॉइंट जीरो एट। ये तो एम एम हमारा हो गया। अब मानक रूप में लिखने के लिए क्या करेंगे, ये संख्या एक से बड़ी है, एक से बड़ी है तो घात हमारी प्लस में हो जाएगी, तो पॉइंट होगा यहां पे one point zero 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 eight, दस की घात कितने कदम चले आप, यहां से एक दो चले तो दस की घात दो एम एम होगी। तो ये हमारा उत्तर चेक कर लो। तो बच्चों ये थी प्रश्नावली बारह पॉइंट दो। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। See you in next video, till then bye bye.